नमश्कार दोस्तों रोजाना राश्वी फल दखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें शाथ बैल आइकन को प्रेश कर दें ताकि दोस्तों आपकी राश्य से जूड़े सभी जानकारियां सबसे पहले आप तक पहुंच चके और आप उन्हें देखकर अपने जीवन के सब्सक्राइब करने वाले हैं सबसे पहले दोस्तों जिनका भी अश्मी बढ़ते हैं या फिर इनवर्श्री है आप शभी कमार्दव से देर शारी शुक कामना है तो आई दोस्तों इसे के शाथ बात करते हैं यह गर्णों के तदी केश्य होंगी क्या-क्या योग बनेंगे और इन श्रभी का श्रापकी राशी उपर क्या होगा कि इनकी चीजों को लिकर याश्मी आपको सावधा नेने होगे और आगर कौन कौन शिकारे आपके लिए भागे शाली होगा दोस्तों याश्मी आपका दब लाइब श्वास्त करियर और धनकी से दिकेश रहेंगी रहेगा दोस्तों यू की बात गात करें शादी नाम का शुब योग रातिरी के प्राथा काल 2 बच कर 18 रहेगा उसका परांते शुब नाम का यूग परारम हो जाएंगे दोस्तों दियान रहें आप अशुप समय में कोई भी महत्पोन कारें को बिल्कुन ना करें तो दोस्तों यह शमय रहेगा शाम के 3 बचकर 29 मर्च लेकर शाम के 5 बचकर 2 मिनेट तक और दोस्तों सेनर्मान दियुशिंग राशी को प्रांत करने राशी में शंचार करेंगे दोस्तों को उतना ही जल्दी छमा करें जितना जल्द आप भगवान से छमा चाते हैं किसी के दिल को ठेज पहुँचा कर माफी मांगना बहुत ही असान है लेकिन चोट खा कर किसी को माफ करना बहुत ही मुश्किल है दोस्तों आदमेता को जिवित रखने का सबसे अच्छा तरीका या है कि गलतियों को हम उधारता से छमा करना शिखें दोस्तों प्यार के बिना माफी नहीं है और माफी के बिना प्यार नहीं है कि ठाब वीरों का गुन होता है दोस्तों यदि कोई दूर्बल्स माना वुश्य दंड करे तो उसे छामा कर दो क्योंकि छामा करना कि योका क् areas कर ने वाला बलवान हो तो उसको अवश्य देप만 करो पिद अगया उसे जाने दो तो चली इसे की साथ बात करते हैं आज की राशीफल की साथ बात करें तो दोस्तों ये ध्यान रखें कि अधिक सोच बिजार करने में कुछ परिणाम आपके हाथ से निकल सकते हैं तो दोस्तों उसके लिए पेशा जोड़ना शुरू करना होगा आपके दोवराद दी गई लोन की अरजी ये नकारा जा सकता है लेकिन दोस्तों पेशे से जुड़ी मदद आपको परिवार के मेत्रों से प्रात हो शकती है इश्क प्रांद दोस्तों ये शुमें आपके लिए समय होगे दोस्तों घर को सुवविस्तित रखने में आपकी विस्स रोजी रहेगी पिछले कुश में से चल रही परिशानियां आपके शकारत्मक दिश्टिकॉन और संतुली सोच से काफी हद तक सुला जाएंगे इश्क प्रांद दोस्तों ये शमें आपके लिए समय होगे किसी मित्र या फिर सिदार की कलत सला के लिए परिशानी का कारण बनेंगे भी बैता रहां कि दोस्तों अपने निर्णे को ये शरुप पढ़ते रखें और दोस्तों अपने गुष और अहम जिसी नकात्म कम्यों में शुधार लाने के लिए आपका व्योगा अंति में के महार लाने की गोशिश ग्रें यह आपके लिए बैतर होंगे इसको अदोस्तने है आपके लिवी सभूंगे अपने लक्ष के प्रती द्रे द्रे बड़ दोस्तों अपनी भावनों को कावों में करना भी आपके लिए यह शमय असान रहेगा अधिकतर शमय आप अपने विचारों में खोई रहेंगे और इनके वज़ेशे आप जो है किसी जटिल प्रशन का भी उत्तर प्राप्त कर सकते हैं दोस्तों दूसरों के प्रती भी रखिया प्रक्षाओं को कम रखें यह आपके लिए बैतर होंगे दोस्तों दिर्णी निश्यर होकर अपने प्रतिक कारे में ध्यान दें आर्थिक दिरिश्टरी से ये जो दिन है ये जो समय है आपके लिए बहत्रे रुप्रगदियां ला रहा है दिन्च्रीया को वैसतित रर्खना आपके लिए अतियाउश्चु होगा कभी कभी गुशे या फिर वानी में कटूता की वज़े से बनते कारी भी बिगड़ सकते हैं इस बात का भी ध्यान दे और अपने वानी पर स्वैम रखकरी कारियों को शुरू करें इसके बात दोस्तों याशो में आपके अंदर की अच्छायां और बुरायां दोनों को शंतुलित रखना आपके लिए महत्पुन शाबित हो सकता है दोस्तों के दोरा कही गई बातों से जो आपको मनस्रिक तकलिप होती है उस तकलिप की वज़शे आप जो है गलत निरले याशो में ले सकते हैं इसलिए दोस्तों खुद को शांत रखने का प्रयाश याशो में आपको करना चाहिए दोस्तों दोस्तों की बातों में आकर वक्तिगत जिवन के लिए या फिर वक्तिगत जिवन के बारे में आप जो निरले में बदलाव नौ लाएं यह आपके लिए बैतर होंगे इसका प्यांतर यस्म में आपके बेखले दिनों से चल रही थकान बरी दिनों से शुखुन पाने के लिए आपको रूची पूर्ण कार्यों में अपना शुमर्गर को वहितित करना चाहिए यासे में आपको कोई रुका हुआ या फिर उदार दिया हुआ पेशा आपको वापस मिल सकता है इसके सम्होना बन रही है परेंदू दोस्तों इसमें ध्यान रखिए कि पेशे आने के साथ साथ खर्चे भी रहेंगे दोस्तों यश्मे लपरवाई में आकर किशे भी नियम का उलंगन ना करें अने था कानूनी पचले में भी आप फंच रखते हैं इसको प्रांद यश्मे अभी वक्त आपके पक्ष में ही रहेगा करेबी वक्ति दोवरा अनन्द आपको प्राप्त होगा परिवार और मित्रों में जो है आपका प्रवाव बना रहेगा दोस्तों आपकी वक्तिगत देंचरिया से जुड़ी हर बातों में आपको परगती प्राप्त होगी दोस्तों यह में मन अनन्दित रहने के वज़े से छोटी बातों का भी आप फूरा लूपत यह में उठा पाएंगे इसको ब्राम दोस्तों यश्में अगर आपकी केरियर को लेकर बात करें तो दोस्तों वहिपारियों को प्रगती प्राप्त होंगी और नए वहिपार की वजना भी यश्में बन शकती है इसको बराएं दोस्तों याश्यत में कुछ भरोश्य मन पार्टियों से आपको नई प्रशावद भी मिलेंगे दोस्तों याश्यत में लावदाय की स्थियां आपके लिए रहने वाली है दोस्तों वाविशाय के छेतर में मेनेजमेंट तथा करमचारियों के बीच ताल में बना कर रखें दोस्तों यह जो आपके लिए समय होंगे उनकी लापरवाई के वज़े से दिक्कतें आज सकती है दोस्तों यह शमय अपने बहुशोमन्दी किसी भी योजना को अस्तगीत रखकर वर्तमान गत्युदियों पर ये अपना ध्यान को जो है केंदरिद रखें ये भी आपके लिए बैतर होंगे दोस्तों जल्दी ही शमय की चाल आपके लिए अनुकुल होंगे नौकरी में भी किसी परकार की यशमय यात्रा सम्भव होंगी इसन प्रण दोस्तों एपके केरियर के लिए जूसे में होंगे दोस्तों इनिकम के शंशादों में भी कुछ कमी रहेशक्ति है परदो दोसा जल्दी ही dossier आपके पक्ष में होंगी इसलिए दोसों अपने कारियों के प्रती दियान को केंदरित रखें नोकरी पेशालों को यह शमय ओपिस में समाजर से बिठाने की में जो कुछ दिक्कतों का शामना करना पड़ सकता है लेकिन आप इसमें कामयाब रहेंगे इसको प्रतों यह शमय अगर आपकी लव लाइप के लिएकर बात करें तो यह शमय आपके मुश्किल समय में जिवन साती का स्योग आपके लिए संजीवनी का कारे करेगा दोस्तों सिर्फ अपने गुश्य वा फिर आवश में आवश पर कंट्रोल करने की कोसिज करें यह आपके लव लाइप के लिए इसमें बहतर होंगे इसको प्रतों दोस्तों यह में आपके लव लाइप के लिए समय होंगे आपके प्रेम जिवन के लिए जो समय होंगे दोस्तों पारिवारिक वातारों यश्मे शकारत्मक बना रहेगा प्रहंतु प्रेम शम्मंदों में कभी-कभी आत्म विश्वास या फिर और विश्वास जिसी इस्तिती उत्पन हो शकती है इनसे आप बचने की कोशिश करें यश्मे आपके लव-लाइब के लिए जो समय होंगे पती-पतनी के शम्मंद यश्मे उत्तम रहेंगे प्रेम शम्मंद पार्गिस्ता बना कर रखें क्योंकि दोस्तों अलगाव की इस्तिती भी यश्मे उत्पन हो शकती है इसको प्रांद दोस्तों याश में आपके लव लाहिप के लिए जो समय होंगे आपके पारिवरिक जोवन के लिए जो समय होंगे दोस्तों पती पद्नी के शमन याश में ठीक रहेंगे परन्तु घर में कुछ ना कुछ परिशनियां रह शकती है दोस्तों परिशान ना होकर शमस्या का हल ढूने यह आपके लिए बैतर होंगे और दोस्तों कोशिल करने शमस्या का हल भी यश्मे मिलेगा इसको परां दोस्तों यश्मे अगर आपकी स्वास्तने सेहत को लिकर बात करें तो दोस्तों ये ज़्यादा तनाव लेने के वज़े से हार्मन शम्मंदी दिकतें आशकती है योगा और मेडिरिशन पर आपको ध्यान देना ये उचित रहेगा इसको प्राहं दोस्तों ये आपके स्वास्त के लिए जो सहमें होंगे चेश्टर संबंदी अधिकतें रह सकती है खांसे जुखाम वगेरा भी आपको परिशान यश्मे कर सकता है दोस्तों यश्मे शावधने बरतना आपके लिए अत्यावश्चों होगा इश्कुप्राण दोस्तों यश्मे आपके स्वास्त के लिए जो समयोगी आपके शेहत के लिए जो समयोगी दोस्तों कारेश्मता और उर्जा में कुछ कमी भी आपको महशुच कर सकते है योगा और मेल्ट्रिशन यश्मे आपके लिए उचित इलाजीच का होगा तो दोस्तों इन पर जरूर ध्यान दे दोस्तों इसमे आपके स्वास्त के लिए जो समयोगी दोस्तों पाचन परणाली कमजोर रहेगी क्यों दोस्तों इसमे आपके उपर तनाव रह सकता है हलका फुका सुपाचे भोजन ही ले ये आपके पाचन परणाली के लिए बहतर होगी तो दोस्तों इन पर ध्यान दें ये आपके लिए भैतर होंगी उश्क प्रांदों से इसमें आपका भागिशाली रंग रेगा लाल और भागिशाली अंक रेगा आठ